नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। studyforcivilservices का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
पार्ट नंबर 8 से कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर सामाजिक कल्याण और सामाजिक सुरक्षा संबंधी कार्यक्रमों में सबसे पहला नाम आएगा पीडीएस का, यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का। 1950 से ही शुरू हो गया था। अधिक खाद्यान्न वाले राज्यों से कम खाद्यान्न वाले राज्यों में खाद्यान्नों की आवाजाही का नियमन, जिसको शॉर्ट में राशनिंग बोलते हैं। सातवीं पंचवर्षीय योजना से पीडीएस जो है एक स्थायी योजना बन गई थी, ये एक ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद पुनर्गठित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, यानी कि आपका हो गया यहाँ पर revamped public distribution system, revamped PDS, ये आपका उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुआ था। इसका उद्देश्य था ऐसे पिछड़े और दूर दराज के क्षेत्र जहां पर आदिवासियों का बाहुल्य है वहां को पीडीएस के अंतर्गत विशेष रूप से शामिल करना, ये लक्ष्य था। उसके बाद लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है ये आई थी, जिसको टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बोलेंगे। टारगेटेड पीडी, टारगेटेड पीडीएस जो है ये 1977 से शुरू हुआ था, ठीक है, यानी कि रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से पहले। इसका उद्देश्य था गरीब और जरूरतमंदों को पीडीएस का अधिकतम लाभ पहुंचाना। उसके बाद सामाजिक सुरक्षा से जुड़े अन्य कार्यक्रम हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। वृद्धावस्था पेंशन योजना, ये हमने आपको शायद फिफ्थ या सिक्स्थ में बताया था, फिफ्थ या सिक्स्थ पार्ट में। परिवार लाभ योजना क्या है, मातृ लाभ योजना क्या है, ये सभी सोशल सिक्योरिटी की स्कीम्स हैं। उन्नीस सौ पचानवे में शुरू हुई। अनुच्छेद इकतालीस और बयालीस के अनुसार गरीब परिवारों को सामाजिक सहायता प्रदान करने संबंधी जो हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल है उसको पूरा करना इसका लक्ष्य है, इसका लक्ष्य था, मतलब सामाजिक सुरक्षा से जुड़ी इन योजनाओं का। उसके बाद न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम आता है। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अभी आगे, लेकिन आगे बढ़ते हैं। इसमें ग्रामीण जल आपूर्ति और स्वच्छता से संबंधी कार्यक्रम सबसे पहला शुरू हुआ था आपका उन्नीस सौ चौवन में। ग्रामीण जल आपूर्ति योजना इसको बोल रहे थे। जल में नियोजित आपूर्ति की शुरू की गई थी। सफाई और पेयजल की समस्या को दूर करने के लिए संस्थागत तंत्र का प्रथम बार निर्माण किया गया था। उसके बाद त्वरित ग्रामीण जल आपूर्ति कार्यक्रम, सभी निवासियों को पोर्टेबल वाटर उपलब्ध करवाना लक्ष्य था। और उसके बाद राजीव, राजीव गांधी ग्रामीण पेयजल मिशन आया था उन्नीस सौ छियासी में। ग्रामीण आबादी के लिए पेयजल की प्रक्रिया को तेज करना, पेयजल उपलब्धता की प्रक्रिया को तेज करना कुल मिलाकर लक्ष्य था। गिनी कृमि, लौह फ्लोरोसिस आदि को समाप्त करने के लिए कुछ उप मिशन इसके अंतर्गत चलाए गए थे। तो ये जो राजीव गांधी पेयजल मिशन के लक्ष्य हैं कहीं पे लिखे हुए आपको नहीं मिलेंगे जब तक आप डीप में स्टडी नहीं करेंगे। उसके बाद केंद्रीय ग्रामीण सफाई कार्यक्रम उन्नीस सौ छियासी में आया था। शुष्क शौचालयों को कम कीमत के स्वच्छ शौचालयों में बदलना इसका लक्ष्य था। कुल मिलाकर जो सोख्ता वाला सिस्टम था उसको हटाना लक्ष्य था, ठीक है। सफाई और स्वास्थ्य संबंधी अच्छे आचरण का प्रचार करना, महिलाओं को स्वच्छ नहाने का स्थान उपलब्ध करवाना, ये सब था। आपको सुनकर थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा दो हज़ार बाईस में, लेकिन समस्याएं काफ़ी वृहद थीं और इतनी बेसिक रिक्वायरमेंट भी नहीं थी हमारे भारत के पास, भारत के कई ग्राम ग्रामीण क्षेत्रों के पास। उसके बाद ग्रामीण विकास से संबंधित स्पेसिफिक कार्यक्रम कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले नाम आएगा ग्रामीण स्वास्थ्य सेवा का। ग्रामीण स्वास्थ्य सेवा जो है ये शुरू हुई थी, लेकिन यहाँ पर कुछ शॉर्ट फॉर्म्स लिखे हुए हैं, पीएचसी क्या है, आरएचएस क्या है, ठीक है, इन सब के बारे में अभी हम डीप में बात करेंगे जब इन सभी स्वास्थ्य योजनाओं को डिस्कस करेंगे। आप बिल्कुल चिंता मत करिएगा, आपको ये ना लगे कभी भी कि हम जो है छोटा सा बता करके आगे बढ़ रहे हैं। इसको भी डिस्कस करेंगे, राजीव गांधी पेयजल मिशन योजना को भी डिस्कस करेंगे और केंद्रीय सफाई कार्यक्रम और इसके बाद जो सफाई के कार्यक्रम आए थे स्वच्छ भारत मिशन तक, सब कुछ पूरा पढ़ेंगे आगे के भागों में, ठीक है। अभी क्रोनोलॉजी वाइज आपको बता रहे हैं जिससे एक सेग्रीगेशन हो सके कि कौन सी स्कीम किससे एसोसिएटेड है। उसके बाद समुदाय स्वास्थ्य केंद्र ग्रामीण स्वास्थ्य संबंधी शुरू किए गए थे वर्ष 2000 तक, सभी के लिए स्वास्थ्य इसका लक्ष्य रखा गया था, ठीक है। किस पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य रखा गया था ये भी हम आगे आपको बताएंगे। उसके बाद उपकेंद्र यानी कि आपके सब सेंटर से पाँच हज़ार से आठ हज़ार आबादी वाले आस आस पड़ोस के गांवों को औषधालय आधारित सेवाएं प्रदान करना इसका लक्ष्य था, ठीक है। ये कब कब आए थे अभी बताया जाएगा आपको। आवास संबंधी योजनाओं में सबसे पहले बात करें तो राष्ट्रीय ग्रामीण आवास योजना आई थी उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में, और फिर इंदिरा इंदिरा आवास योजना जो है उन्नीस सौ पचासी में आई थी जवाहर रोजगार जवाहर रोजगार योजना के तहत, हालांकि बाद में ये अलग योजना बन गई थी, ये सब बताएंगे अभी आपको। अभी यहाँ पर पिक करते हैं सबसे पहले न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को, ठीक है, एकदम मिडिल से यहाँ पे पिक करते हैं न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को, जो हमने अभी आपको बताया। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को डिटेल में यहाँ पर पढ़ते हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान कार्यक्रमों की समीक्षा हुई, क्योंकि हर बार समीक्षा होती थी पिछली पंचवर्षीय योजना में चलाए गए कार्यक्रमों की। उससे पता चला था कि कृषि क्षेत्र में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में हम सफल रहे हैं, कारण क्या था? Green revolution. उसके बाद पांचवी, वहीं दूसरी और ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले रहने की दशाओं को बेहतर बनाने के लिए सामाजिक सेवाओं में और सुधार की आवश्यकता है, ऐसा महसूस किया गया था फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में। और इसी आधार पर सामान्य रूप से ग्रामीण आबादी और विशेष रूप से निर्धन लोगों की विशिष्ट आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए न्यूनतम आवश्यकता की संकल्पना को विकसित किया गया कि बेसिक नीड्स क्या है, ठीक। अभी आप देख रहे हैं कि पहली पंचवर्षीय योजना से पांचवी तक बहुत सारे सेटबैक्स का सामना करना पड़ा भारत को, तो जो एकदम से नई समस्या खड़ा खड़ी हो रही थी उसी का समाधान करना उचित समझा गया उस समय। जैसे मान लीजिए कि एक टोटल डेवलपमेंट का लक्ष्य लेकर के नहीं चला जा सकता था, ठीक है, क्योंकि बीच में युद्ध हुआ और लोग जो है खाने को तरस रहे हैं, भोजन को तरस रहे हैं, तो फोकस जो है कृषि पर ही करना होगा। अगर सर्विसेज सेक्टर पर उस समय फोकस करेंगे तो सरकार ही जो है पथभ्रष्ट कहलाएगी, जाहिर सी बात है। लेकिन जब चीज़ें सामान्य हुई तो जाहिर सी बात है कि बेसिक नीड्स के बारे में सोचने की ज़रूरत थी कि आखिर किस दिशा में विकास किया जाए, ठीक है। बेसिक नीड क्या है किसी व्यक्ति की, बेसिक नीड्स को कैसे पूरा करेंगे, तो ये बेसिक नीड्स का जो ये आ, कह सकते हैं पोस्टुलेट है, बेसिक नीड की अवधारणा जो है ये विकसित करना शुरू की गई आपकी फिफ्थ फाइव ईयर प्लान से। तो इसमें इसी आधार पर न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को शुरू किया गया कि बेसिक नीड का पहले पता लगाएंगे और इसी दिशा में फिर प्रोग्राम चलाए जाएंगे। तो न्यूनतम आवश्यकता की संकल्पना कहाँ से आती है इसको डिस्कस करते हैं। न्यूनतम आवश्यकता की संकल्पना में हम देखेंगे निर्धनों की बढ़ती आय हो रही थी, ठीक है, और दूसरा सस्ते दामों पर लोगों को सामाजिक सेवाओं की गुणवत्ता और उपलब्धता में वृद्धि कर सामाजिक खपत में सुधार करना ही लक्ष्य था, ठीक है। तो मतलब ये है कि न्यूनतम आवश्यकता की संकल्पना इसी पर आधारित है कि निर्धनों की आय बढ़ा दी जाए और सस्ते दामों पर उनको सभी तरह की सोशल सर्विसेज अवेलेबल करवा दी जाए। तो इस तरीके से एक बेसिक नीड हम पूरा कर सकते हैं सभी की, ठीक। मतलब कुल मिलाकर पंचवर्षीय योजना के ड्राफ्ट में बताया गया था कि न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को सूत्रबद्ध करने में पहला कदम जो था वो यही था कि सोशल सर्विसेज, सोशल कंजम्पशन जिसको हम लोग बोल सकते हैं, सामाजिक खपत के प्राथमिकता वाले क्षेत्रों की पहचान करना कि आखिर किस तरह की सोशल सर्विसेज की सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है भारत के विलेजेस को, भारत के शहरों को, तो उन्हीं को पूरा किया जाए, ठीक है। अब सोशल कंजम्पशन क्या है? सोशल कंजम्पशन जो है बहुत सारी चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि economic factors, geographical factors. Social consumption जो है 1970 में जो रहा था भारत में वो अब नहीं है, ठीक है। सोशल कंजम्पशन के मायने बदले हैं। उस समय जो था उसी हिसाब से जो है मिनिमम नीड्स प्रोग्राम या फिर न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम शुरू किया गया था, ठीक है। उस समय जो सोशल कंजम्पशन की चीज़ें जरूरी महसूस की गई थी उन्हीं पर आधारित था ये प्रोग्राम, ठीक है। तो बुनियादी आवश्यकता की संकल्पना आती कहाँ से है? तो employment, growth and basic needs one world problem 1977 में इस थीम पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का एक दस्तावेज आया था बुनियादी आवश्यकताओं की संकल्पना को लेकर। यह औपचारिक रूप से रोजगार आय के वितरण और सामाजिक प्रगति पर त्रिपक्षीय विश्व रोजगार सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया था, ठीक है। कि ये जो बेसिक नीड है ये है आखिर क्या, तो ये आईएलओ की ड्राफ्ट से आया, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने दिया था इसको, बेसिक नीड्स की परिभाषा को। बुनियादी आवश्यकताओं की पुष्टि दो तत्वों के रूप में परिभाषित की जा सकती है, जैसे निजी उपभोग। बुनियादी आवश्यकता में सबसे पहले दो तत्व आएंगे। सबसे पहले निजी उपयोग यानी कि पर्सनल कंजम्पशन क्या है। पर्सनल कंजम्पशन अपने आप को जीवित रखने के लिए, अपने आप को समाज में बनाए रखने के लिए और समाज का हिस्सा बने रहने के लिए जो जरूरी है, यानी कि रोटी, कपड़ा और मकान। आपके पास मकान रहेगा, आप समाज से जुड़े रहेंगे, आप कपड़े पहनेंगे क्योंकि जाहिर सी बात है ह्यूमन कपड़े पहनते हैं तो आपको भी हर हाल में कपड़े पहनने पड़ेंगे। रोटी यानी कि अपने शरीर को सर्वाइव करने के लिए, जीवित रहने के लिए, ठीक है। ये हो गया निजी उपभोग यानी कि पर्सनल कंजम्पशन। उसके बाद स्वच्छ पेयजल, स्वच्छता, सार्वजनिक परिवहन, स्वास्थ्य, शिक्षा, इन सबको आइडेंटिफाई किया गया था सामाजिक उपभोग यानी कि सोशल कंजम्पशन के रूप में कि कम से कम इतनी आवश्यकता तो जरूरी है। रोटी, कपड़ा और मकान को जो है बेसिक नीड्स कहा जाता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा बेसिक नीड्स होती हैं। क्या कोई स्वच्छ पेयजल के बिना रह सकता है? नहीं। स्वच्छता जरूरी है जहाँ पर उनका मकान है, सार्वजनिक परिवहन जरूरी है चीज़ें लाने के लिए, और स्वास्थ्य और शिक्षा भी बेहद ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए, अपना कल्याण करने के लिए, ठीक है। तो ये दो तत्वों पर, दो एलिमेंट पर आधारित थी बेसिक नीड्स की अवधारणा। न्यूनतम आवश्यकता और बुनियादी आवश्यकताओं की संकल्पना जो है मूल रूप से समान ही है। बेसिक अंतर क्या है बुनियादी आवश्यकता में और न्यूनतम आवश्यकता में? बुनियादी आवश्यकता यानी बेसिक नीड्स में ये होता है कि व्यक्तिगत और सामाजिक उपभोग को इसमें शामिल करते हैं, साथ साथ ह्यूमन राइट्स को भी शामिल करते हैं, ठीक है। मतलब बेसिक नीड्स में ह्यूमन राइट्स भी शामिल है, right to live, right to personal liberty, right against exploitation, discrimination, ये भी शामिल हो जाता है जब हम बुनियादी आवश्यकता यानी कि बेसिक नीड की बात करते हैं। जहाँ पर मिनिमम नीड्स की बात करते हैं वहाँ पर सिर्फ यही दो बातें आती हैं, एक पर्सनल कंजम्पशन और एक सोशल कंजम्पशन। भारत में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम की अगर हम बात करें तो पांचवी पांचवी पंचवर्षीय योजना को लागू करने के साथ एमएनपी को उन्नीस सौ पिछहत्तर छिहत्तर में शुरू किया गया था, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम को। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के घटक कौन कौन से कंपोनेंट क्या हैं? ये करीब आठ कंपोनेंट हैं। चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए घरों से यथासंभव कम दूरी पर एक सार्वजनिक प्राथमिक शिक्षा की सुविधा उपलब्ध कराना, ये एक शामिल किया गया था कंपोनेंट मिनिमम नीड प्रोग्राम जो भारत में चला था। पंद्रह की आयु से अधिक लोगों को साक्षर बढ़ाने के लिए जो अडल्ट एजुकेशन थी उसकी व्यवस्था करना, ये शामिल किया गया था मिनिमम नीड्स में। उसके बाद ग्रामीण जन स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास करना, जैसे रोग निवारक दवाइयों का वितरण, परिवार नियोजन के लिए हेल्प करना, असिस्टेंस देना, पोषण, न्यूट्रिशन, और शुरू में ही रोगों रोगी रोगों का पता लगाने के लिए परामर्शी सेवा, यानी कि कह सकते हैं हम लोग आउट पेशेंट डिपार्टमेंट वगैरह स्टैब्लिश करना, ठीक है, ओपीडी वगैरह। उसके बाद सुरक्षित जल स्रोतों की चिरकालिक कमी से समस्याग्रस्त समस्याग्रस्त गाँवों में पानी पीने की सुविधा मुहैया कराना। कुछ ऐसे भी गाँव थे जहाँ पोर्टेबल वाटर के लिए लोग जाते थे दस दस पंद्रह पंद्रह किलोमीटर। सब स्टोरीज आपने सुनी होंगी पुरानी। तो इसमें उनकी कमियों को भरना और उनकी समस्याओं को दूर करना, ये था मिनिमम नीड्स प्रोग्राम में शामिल। ग्रामीण विद्युतीकरण बहुत बड़ा मुद्दा था क्योंकि बहुत सारे ग्रामों में लाइट नहीं थी। उसके बाद मलिन या तंग बस्तियों में पर्यावरण संबंधी सुधार करना, ग्रामीण क्षेत्रों में बेघरों के लिए आवास या विकसित आवास स्थल सुनिश्चित करना, कनेक्टिविटी के लिए 1500 या इससे अधिक जनसंख्या वाले सभी गांवों के लिए पक्की सड़क की व्यवस्था करना, ठीक है। अब ये तो पेपर पर तो बड़ा शानदार लग रहा है, लेकिन ये सब बहुत जल्दी नहीं अचीव हो पाया था। और सबसे बड़ी कमी यही थी कि न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के लिए कोई बजट का प्रावधान नहीं किया गया। उसमें ये कहा गया कि इनको किसी भी तरीके से पूरा करेंगे सभी केंद्र सरकार, राज्य सरकार और सभी मंत्रालय मिल करके, जो जिस मंत्रालय का काम है वही इसमें लग जाएगा। जैसे कि प्रारंभिक शिक्षा, प्रौढ़ शिक्षा सभी शिक्षा मंत्रालय के काम थे। उसके अलावा स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतर्गत प्राथमिक स्वास्थ्य, ग्राम विकास मंत्रालय के अंतर्गत ग्रामीण आवास वगैरह और पेयजल और स्वच्छता की व्यवस्था करना, ये सब शामिल था। तो कुल मिलाकर ये कहा गया कि जितने भी मंत्रालय हैं इस मिनिमम नीड्स प्रोग्राम की अवधारणा को समझेंगे और अपनी स्कीम्स लाएंगे और इसे इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। अब इसमें कैसे कैसे प्रगति हुई इसको देख लेते हैं हम लोग मिनिमम नीड्स प्रोग्राम के तहत। मिनिमम नीड्स प्रोग्राम में प्रारंभिक शिक्षा पर फोकस करना जरूरी समझा गया क्योंकि 16 फीसदी से कुछ अधिक आबादी ही साक्षर थी। जब हम आज़ाद हुए थे स्वतंत्रता के समय जो लिटरेसी रेट थी करीब 16 परसेंट के करीब थी। अलग अलग पंचवर्षीय योजनाओं में इस लक्ष्य को 100 फीसदी यानी 100 परसेंट करने का जोर दिया गया, लेकिन ये सब बातें वही पेपर पर ही थी, वांछित परिणाम नहीं प्राप्त हो रहे थे। उसके बाद प्रौढ़ शिक्षा पर फोकस करने का लक्ष्य बनाया गया क्योंकि जो श्रम बल है वो इसी एज ग्रुप का जो है लगा हुआ था भारत में, और उनको कहीं ना कहीं बेसिक साक्षरता होना ज़रूरी था उनमें, ठीक है। बेसिक साक्षरता में जो भी कंपोनेंट्स आते हैं, पढ़ना लिखना, छोटा छोटा मोटा हिसाब जोड़ना, ये सब भी नहीं आता था लोगों को, और कई बार जो है उनको फूल बनाया जाता था इन सब चीज़ों पर। तो प्रौढ़ों को साक्षर करना भी ज़रूरी समझा गया, ठीक है, यानी पंद्रह वर्ष से ऊपर और पैंतीस के बीच। तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ अठहत्तर को राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई। ये सब मिनिमम नीड्स प्रोग्राम के तहत ही आएंगे कार्यक्रम, राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम। सातवीं पंचवर्षीय योजना में प्रौढ़ शिक्षा के उद्देश्यों को स्पष्ट करके कहा गया कि उन्नीस सौ नब्बे तक पंद्रह से पैंतीस आयु वर्ग के सभी जो अडल्ट हैं उनको अनौपचारिक शिक्षा के माध्यम से शामिल कर लिया जाएगा, ठीक है। बाद में इसको लक्ष्य को बढ़ा दिया गया था कि उन्नीस सौ नब्बे नहीं, हम इसको अचीव करेंगे उन्नीस सौ पचानवे में, ठीक है। प्रौढ़ आबादी से निरक्षरता को पूर्णतः समाप्त करने के लिए उन्नीस सौ अट्ठासी में राष्ट्रीय साक्षरता मिशन शुरू किया गया था, ठीक है। नेशनल लिटरेसी मिशन जो शुरू किया गया था वो अडल्ट एजुकेशन से एसोसिएटेड है, पंद्रह से उन्नीस वर्ष के लोगों की अनौपचारिक शिक्षा से संबंधित है, उन्नीस सौ अट्ठासी में आया था। उसके बाद ग्रामीण स्वास्थ्य, प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल का बुनियादी लक्ष्य सभी को अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करना था और निर्धारित अवधि में इसके लिए तरह तरह के स्टैंडर्ड बनाए गए थे कि स्वास्थ्य की क्या अवधारणा है, ठीक है, कितना अच्छा लेवल होना चाहिए स्वास्थ्य का, और अगर स्वास्थ्य बिगड़ता है किसी का, उसका इलाज किया जा रहा है तो उसके लिए किन किन स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया जाएगा। उसके बाद पोषण पोषण की कमी का मुकाबला करने के तीन रास्ते होते हैं, जैसे कि आवश्यक आवश्यक चिकित्सीय सहायता प्रदान करना, अगर कोई बीमार है तो उसका इलाज करना, आहार का बंदोबस्त करना, हर हाल में सभी के पास खाना मौजूद हो जो कि टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम वगैरह से दिया ही जा रहा था। भोजन में विविधता लाना, ये बड़ी एक समस्या थी क्योंकि भारत में आबादी बहुत थी और इतना अच्छे स्तर का भोजन सभी को एकदम से सब्सिडी के तौर पर नहीं दिया जा सकता था, ठीक है। हालांकि महिलाओं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के पोषण की कमी को दूर करने के लिए तीसरा उपागम ही सबसे कम खर्चीला माना गया था कि अगर विमेन है, अगर जो है हेल्थ सेंटर्स में आ रही हैं तो उनको अगर भोजन उपलब्ध करवाया जाए तो उससे जो है होने वाले बच्चे का भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, इस तरीके से स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा लोगों का। तो मिनिमम नीड्स प्रोग्राम के पोषण घटक में विशेष पोषाहार कार्यक्रम आया था और मध्याह्न भोजन कार्यक्रम आया था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से, ठीक है। मिड डे मील और विशेष पोषाहार कार्यक्रम, विशेष पोषाहार कार्यक्रम कब आया था किस ईयर में, इसकी डेट नहीं मिल रही है, काफ़ी हमने सर्च किया लेकिन ये नहीं अवेलेबल है। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में विशेष पोषाहार कार्यक्रम शुरू किया गया था, एग्जैक्ट डेट नहीं मिल रही, हालांकि ईयर मिल गया था, ठीक है, बहुत कोशिशों के बाद एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में इसका ईयर मिला है। उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के बीच शुरू किया गया था, एग्जैक्ट डेट नहीं पता है। छः वर्ष से कम आयु के विद्यालय पूर्व बच्चों को, यानी स्कूल जाने से पहले वाले बच्चों को, गर्भवती महिलाओं तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं को विशेष पोषाहार कार्यक्रम में शामिल किया गया। इसमें अनुपूरक पौष्टिक भोजन की व्यवस्था की गई थी, जिसमें प्रत्येक बच्चे को आठ से बारह ग्राम प्रोटीन, ठीक है, तीन सौ कैलोरी और प्रत्येक माँ को बीस से पच्चीस ग्राम प्रोटीन और पाँच सौ कैलोरी और एक वर्ष में तीन सौ दिन तक प्रदान की जानी थी। मध्याह्न भोजन योजना छः से ग्यारह के आयु समूह के स्कूली बच्चों के लिए आई थी। और इसमें जो है प्रतिदिन आठ से बारह ग्राम प्रोटीन और तीन सौ कैलोरी युक्त अनुपूरक भोजन एक दिन में, एक वर्ष में दो सौ दिन के लिए दिया जाने वाला था, क्योंकि स्कूल्स में छुट्टियाँ वगैरह भी होती थी काफ़ी, तो दो सौ दिन का लक्ष्य रखा गया था यहाँ पर। अब आप जानते हैं कि मध्याह्न भोजन योजनाएं वगैरह ये सब नई स्कीम में आ गई हैं। अगर आपसे पूछे कि मिड डे मील योजना का अब नाम क्या है, ठीक है, मिड डे मील का नाम बदल करके अब रख दिया गया है प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण स्कीम, ठीक है, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण स्कीम, ठीक है। ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी से न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के कंपोनेंट में शामिल हुआ था। उसके बाद सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है खाद्य सुरक्षा से एसोसिएटेड है, इसको भी जो है मिनिमम नीड्स प्रोग्राम में हमने शामिल कर लिया, क्योंकि ये public distribution system minimum needs programme का एक भाग है जिससे हम लोग कह सकते हैं ब्रेड या फिर रो, रोटी की अवधारणा जिसमें शामिल थी। तो ये रोटी की जो आवश्यकता है वो कहीं ना कहीं टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम या फिर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से ही पूरी की जा रही थी, ठीक है। मुख्य उद्देश्य सार्वजनिक वितरण प्रणाली का आप जानते हैं कि शहरी ग्रामीण दोनों तरह के लोगों के लिए आया था, गरीब वर्ग के हैं उन्हें दैनिक उपयोग वाली वस्तुओं वस्तुओं को उचित मूल्य में उपलब्ध करवाना था। सार्वजनिक वितरण प्रणाली में जो है गेहूँ, चावल और चीनी भी काफ़ी दिन तक दिए गए थे। उसके बाद खाद्य तेल का भी वितरण किया जाता था कुछ राज्यों में। उसके बाद जो है जैसे एलपीजी नहीं डेवलप हो पाई थी उस समय तक काफ़ी, तो मिट्टी का तेल भी दिया जाता था। इवन मिट्टी का तेल जो है दो हज़ार दो, दो हज़ार चार तक भी जो है ये दिया जाता था पीडीएस के अंतर्गत। कच्चा कोयला भी दिया जाता था कुछ राज्यों में।
ठीक है। और लागत नियंत्रित वस्त्र जैसी भी आवश्यकताएं जो है पूरी की जाती थी पहले पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में। हालांकि आजकल ये चावल, दाल और गेहूं तक ही सीमित है। आपको पता है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो चल रही है उसमें ये सब चीज़ें दी जाती हैं आजकल, जैसे गेहूं, चावल हो गया, और फेस्टिवल्स के अवसर पर चीनी भी वितरित करते हैं, कहीं कहीं पर वेजिटेबल ऑयल के पैकेट्स भी मिलते हैं, तो ये सब है। उसके बाद वर्ष 2000 में शुरू किया गया अन्नपूर्णा कार्यक्रम, ये हमने पहले बता दिया था। इसके अंतर्गत वृद्ध और अति गरीब लोगों को 10 किलोग्राम गेहूं, चावल अथवा दोनों निःशुल्क तौर पर दिया जाता था। शुरुआत में 20 किलो, फिर 25 किलो, फिर आगे आगे इसको 35 किलो भी कर दिया गया था। ये सब हमने आपको बताया। समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम के बारे में हम कई बार बात कर चुके हैं। जब लास्ट टाइम लेखपाल का सिलेबस आया था तो ये डिटेल में हमारा एक टॉपिक था ऑफिशियल सिलेबस में, समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम। अब हट जरूर गया, लेकिन ये काफ़ी ज़रूरी है हमारे लिए, ठीक है। समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम, सामुदायिक ग्राम विकास कार्यक्रम काफ़ी जरूरी है। अखिल भारतीय ऋण समीक्षा समिति रिपोर्ट की सिफारिशों के अनुरूप चौथी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है, इसमें देखा गया कि छोटे और सीमांत किसानों और कृषि मजदूरों को विकास प्रक्रिया में लाभ पहुंचाने के लिए और प्रयास करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके लिए उन्नीस सौ इकहत्तर में लघु किसान विकास कार्यक्रम नाम से एक विशेष कार्यक्रम आया था। ये हम पहले बता चुके हैं, लेकिन फिर से एक बार रिवाइज कर ले रहे हैं क्योंकि समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम डीप में पढ़ना है। फिर उसके बाद छोटे किसानों के लिए जिनके जोत का आकार, जिनकी लैंड होल्डिंग जो है एक से दो हेक्टेयर के बीच थी और सिंचाई के लिए पूर्ण व्यवस्था उनके पास थी, जिनके पास उनका एक से दो हेक्टेयर, जिनके पास जो है सिंचाई की अच्छी व्यवस्था नहीं थी, उनके तीन हेक्टेयर तक के खेत को शामिल किया गया और उनको कहा गया स्मॉल फार्मर्स या फिर छोटे किसान। जिनका एक हेक्टेयर से कम था उनको तो सीमांत किसान कहा गया। तो सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ साठ के अंतर्गत छोटे और सीमांत किसानों और कृषि मजदूरों और कारीगरों की सहायता करने के लिए लघु किसान विकास एजेंसी नाम से इसकी स्थापना कर दी गई। उसके बाद सीमांत किसान और कृषि मजदूर विकास एजेंसी की स्थापना की गई। फिर जो है एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम आया था, इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है। और पहले से जो ये एजेंसीज चल रही थी उन, उन सबको इसमें शामिल कर लिया गया था। और जो कार्यक्रम चल रहे थे जैसे हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम हो गया, desert prone area development programme हो गया, सी ए डी ए हो गया, एस एफ डी ए हो गया, इन सभी को शामिल कर लिया गया था एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम में। इनके नाम पूछे जा सकते हैं कि ग्राम विकास कार्यक्रम को किस किन किन पहले चल रही योजनाओं को मर्ज करके बनाया गया था, तो आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो आपका एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम था किन सब पुराने प्रोग्राम को मर्ज करके बनाया गया था, तो सबसे पहले कम्युनिटी एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चल रहा था, उसको मर्ज करके desert prone area development programme चल रहा था, स्मॉल फार्मर डेवलपमेंट एजेंसी जो हमने अभी बात की, marginal farmer and agricultural labours agency, ठीक है, इन सबको मर्ज करके जनता गवर्नमेंट ने उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में लाए थे ये एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, ठीक है। एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम में जो कि छठी पंचवर्षीय योजना के एक ड्राफ्ट का एक भाग था, उसमें देखा गया था कि ये इंटीग्रेटेड वर्ड है, इसमें चार बेसिक कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहले क्षेत्रीय क्षेत्रीय कार्यक्रमों का एकीकरण, स्थानिक एकीकरण, सामाजिक एवं आर्थिक प्रक्रियाओं का एकीकरण, ठीक है, और ऐसी नीतियों द्वारा वृद्धि हम लोग कर सकते हैं, गरीबी में कमी ला सकते हैं, रोजगार सृजन के अवसर प्राप्त किए जा सकते हैं। समेकित ग्राम विकास योजना या समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम की मुख्य विशेषताएं देखते हैं। सबसे पहली विशेषता यही थी कि पहली बार आय की संकल्पना के आधार पर लाभार्थियों का चयन किया गया था, ठीक है। भूमि को मापदंड नहीं बनाया गया था कि भूमि या फिर कह सकते हैं जोत का आकार किसी के पास कितना है, इस आधार पर नहीं चयन किया गया था। वार्षिक आय पर जो है निश्चित किया गया था कि कौन कौन इसका लाभार्थी बनेगा। गरीबी रेखा आय औसतन पाँच व्यक्ति वाले परिवार के लिए पैंतीस सौ रुपये वार्षिक नियत की गई थी। इससे नीचे जो है परिवार वो इस योजना का लाभ ले सकते थे, समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम के लाभार्थी बन सकते थे, बाकी नहीं बन सकते थे, ठीक है। उसके और ये भी था कि आर्थिक सहायता की दर जो कृषि मजदूर विकास एजेंसी देती थी अपने लाभार्थियों को, उसी हिसाब से जो है इसमें भी मिलने वाला था। यानी कि छोटे किसानों के लिए पच्चीस फीसदी, तैंतीस दशमलव तीन तीन फीसदी, अन्य के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित अनुसूचित जनजाति यानी एस टी एस टीज़ के लिए पचास फीसदी थी, ठीक है। समूह योजना की किसी भी श्रेणी के लाभार्थी पचास फीसदी आर्थिक सहायता के पात्र। चुने गए लाभार्थियों में कम से कम तीस फीसदी एस सी एस टी से होने चाहिए थे और बाद में इसको बढ़ा करके पचास फीसदी कर दिया गया था। सभी श्रेणियों में महिला लाभार्थियों की संख्या कम से कम थर्टीन थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थी, यानी वन पॉइंट यानी एक कुल मिलाकर एक तिहाई होनी चाहिए थी। किसी भी श्रेणी के लाभार्थियों का अगर चयन किया जाता है तो उस लिस्ट में एक एक तिहाई महिलाएं होनी चाहिए। बाद में बढ़ा करके और इसे चालीस परसेंट कर दिया गया था। उसके बाद ये इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम का प्रशासन प्रशासन कैसे होता था, ठीक है। तो इसके तहत क्या बनता था, जिला ग्राम विकास एजेंसी तैनात की जाती थी इस प्रोग्राम के इम्प्लीमेंटेशन के लिए। इसको डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी के हम लोग कह सकते हैं। परियोजना निदेशक की सहायता पाँच से सात सहायता सहायक परियोजना अधिकारी करते थे। इसमें कुछ क्षेत्रीय प्रमुख होते थे, सांसद होते थे, जिला परिषद के अध्यक्ष, विधायक वगैरह होते थे। डीआरडीए एक सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट अठारह सौ साठ के तहत पंजीकृत एक सोसाइटी हुआ करती थी। खंड स्तर पर बीडीओ जो है यानी कि village development officer, block development officer sorry, वो मुख्य संयोजक होता था, ठीक। और बाकी आपको पता है नवी पंचवर्षीय योजना के दौरान अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम और अन्य छह कार्यक्रम यानी ट्राइसम, डवाकरा, सिट्रा, मिलीनियम, मिलियन वेल स्कीम जो है, जी के वाई यानी कि गंगा कल्याण योजना, इन सबको मिला करके स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना बना दिया गया था। अब अब ये जो जितने भी कार्यक्रम हैं ये जिनके बारे में बात की, ट्राइसम, डवाकरा, सिट्रा, मिलियन वेल स्कीम हो गई और गंगा कल्याण योजना हो गई, इन सबको एक बार हम लोग देख लेते हैं। ट्राइसम की उत्पत्ति और उद्देश्य क्या है? ग्रामीण बेरोजगार युवाओं को हम चार कैटेगरी में बांट सकते थे पहले, यानी कि साक्षर कुशल, साक्षर अकुशल, निरक्षर लेकिन कुशल और निरक्षर अकुशल, निरक्षर भी और अकुशल भी। चौथी श्रेणी मजदूरी रोजगार पर आधारित थी क्योंकि बाकी वो काम नहीं कर सकते थे। अन्य समूहों को दक्षता प्रदान कर उन्हें न केवल लघु उद्यम शुरू करने में सहायता प्रदान की जा सकती थी, इससे बहुत अन्य लोगों को भी रोजगार पैदा किए जा सकते थे। लेकिन चौथी श्रेणी जो है इसे हर हाल में जो है ब्लू कॉलर जॉब यानी कि मजदूरी रोजगार पर ही निर्भर रहना पड़ता था। तो इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ आपका जो आया था उन्नीस सौ अठहत्तर में, इसके बाद इसके बाद जो है ये ट्राइसम शुरू किया गया उन्नीस सौ उन्यासी में। इसी समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम के तहत ट्राइसम की शुरुआत की गई। ट्राइसम का उद्देश्य था गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे परिवारों के ग्रामीण युवा जिनकी आयु अठारह से पैंतीस होगी को प्रशिक्षण और तकनीकी दक्षता प्रदान करना, जिससे वे कृषि, उद्योग, सेवाएं, व्यापार के कार्यों में स्वरोजगार यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हासिल कर सकें, ठीक है। और इसमें बाद में मजदूरी रोजगार को भी जोड़ दिया गया था, यानी मजदूरी रोजगार की भी दक्षता प्रदान की जाने लगी थी बाद में।
तो ट्राइसम के संदर्भ में स्वरोजगार की परिभाषा पूर्णकालिक लाभप्रद रोजगार के रूप में की गई थी। तो यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को अगर डिफाइन किया गया था ट्राइसम के लिए, ट्राइसम के तहत, तो ये था कि व्यक्ति के परिवार की इतनी आमदनी होने लगे कि वो अपनी गरीबी रेखा को पार कर ले, ठीक है। उसके पास इतने उत्पादन के साधन स्वयं के मौजूद हों या फिर किराए पर हों या फिर पट्टे पर लिए हों, कॉन्ट्रैक्ट पर लिए हों, जिससे वो स्वरोजगार की स्थिति पे आ सके। स्वरोजगार यानी कि स्वयं को रोजगार देना, ठीक है। उसके पास कोई अगर रेड़ी हो, कोई अगर पान का डिब्बा हो सके, कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर वो डेवलप कर सके, चाहे वो किराए का हो, किराए की दुकान हो या खुद की दुकान हो, जिससे वे अपनी गरीबी रेखा को दूर कर सके। और अगर ऐसा करेगा तो जाहिर सी बात है कि पहले सेल्फ एम्प्लॉयड होगा और यदि अपने व्यापार को बढ़ा पाया तो अन्य लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट दे सकेगा। तो पूर्णकालिक लाभप्रद रोजगार ट्राइसम के अनुसार स्वरोजगार था, ठीक है। अब ट्राइसम की कार्यनीति क्या थी कि युवाओं की पहचान की जाती थी, प्रशिक्षण दिया जाता था, मास्टर क्राफ्टमैन के अधीन उनको कर दिया जाता था। प्रशिक्षण की अवधि कोई निश्चित नहीं थी, पाठ्यक्रम का स्वरूप पर निर्भर करती थी कि क्या सिखाया जा रहा है, बढ़ई का काम सिखा रहे हैं कि जो है लोहार का काम सिखा रहे हैं, तो आमतौर पर छः महीने से अधिक नहीं होती थी। वजीफा और टूल किट दी जाती थी ट्राइसम के तहत, जैसे स्किल इंडिया में दी जाती है, लेकिन स्किल इंडिया बहुत ही स्ट्रक्चर्ड कार्यक्रम है और ये उतना नहीं था। तो लाभार्थियों की पहचान कैसे कैसे होती थी? खंड विकास अधिकारी यानी बीडीओ की अध्यक्षता में एक समिति बनती थी, इसमें कई सारे लोग शामिल होते थे और इस बातों पर ध्यान रखा जाता था कि सर्वप्रथम गरीब परिवार के सदस्य को चुना जाए। अनुसूचित जनजाति या जाति से है तो उसके सदस्यों को प्राथमिकता दी जाती थी। कम से कम एक तिहाई महिला लाभार्थी होनी चाहिए थी ट्राइसम की, ठीक है। कुछ प्राथमिकता दी जानी चाहिए जिन्होंने राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत बारह महीने का पाठ्यक्रम पूरा किया तो उनको इसमें वरीयता दी जानी थी, ठीक है। शैक्षिक योग्यता निर्धारित नहीं थी और कार्यक्रम की ज़िम्मेदारी किसकी थी? डीआरडीए की, यानी कि डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी की, जो कि समेकित ग्राम विकास कार्यक्रम के तहत बनाई गई थी। अब कार्यक्रम में कमियां थी कि एक ही ढंग से लागू नहीं किया जा सका। अब आपको इसी से लग रहा होगा कि प्रशिक्षण कितने दिनों का होगा, ये भी कोई बात तय नहीं थी और इसमें कोई ऐसा मॉड्यूल नहीं बनाया गया था कि लोहार को क्या सिखाएंगे, बढ़ई को क्या सिखाएंगे। प्रदत्त प्रदत्त पैकेज में दी गई प्रशिक्षण सामग्री में उपयुक्त प्रौद्योगिकी का अभाव देखा गया था कि लोग एक्चुअली सीख ही नहीं पा रहे थे जो सिखाया जा रहा था। ट्राइसम के सिलेबस में काफ़ी कमियां पाई गई थी कि जिस हिसाब से सिखाना चाहिए था जो काम, वो ऐसा गुणवत्तापूर्ण तरीके से नहीं तैयार किया गया था जिससे लोग सीख पाएँ उसको, तो खामियां देखी गई थी। व्यवसाय के चयन में स्वरोजगार की संभावना तथा उनकी वित्तीय व्यवहार्यता को शुरू से सही नहीं समझा गया था। मतलब कुल मिलाकर व्यवसाय के चयन में ये नहीं देखा गया था कि अगर ये काम सिखाया जा रहा है तो उस पर्टिकुलर गांव में इस काम को सीखने के बाद स्वरोजगार की संभावना है भी कि नहीं, या फिर वित्तीय व्यवहार्यता है कि नहीं। कोई मान लीजिए अगर किसी गांव में बढ़ई का काम सीख रहा है और उसमें ज़रूरत ही नहीं बढ़ई की, या फिर वहाँ का कस्टम ऐसा है कि लोग लकड़ी के फर्नीचर नहीं यूज़ करते हैं, तो ऐसा भी देखा गया था कि खाली मतलब नंबर बढ़ाने के नाम पर ये सब चीज़ें सिखाई जा रही थी जो अंत में लाभार्थियों को कोई स्वरोजगार पाने में मदद नहीं करने वाली थी ग्राउंड लेवल पे। तो ये भी देखा गया था। कच्चे माल और विपणन की व्यवस्था में कई सारी जो है कमियां देखी गई थी। प्रत्येक जिले में ट्राइसम के प्रशिक्षण केंद्र भी नहीं थे, कई लोग बाहर जा कर के सीखते थे। तो ये सब चीज़ें थी, ट्राइसम में कमियाँ थी, इस वजह से बहुत सक्सेसफुल ट्राइसम भी नहीं रही। अभी विमेंस के लिए, विमेंस को पर्टिकुलरली फोकस करते हुए रूरल विमेंस के लिए स्कीम आई थी डवाकरा, ठीक है, डी डब्ल्यू सी आर ए, इसको डवाकरा बोलते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य ग्रामीण महिलाओं को आय सृजित करने में, उत्पादनशील सामान उपलब्ध कराने में, ऋण मुहैया कराने में, उनकी कार्य कुशलता को बढ़ाने में मदद करना था उद्देश्य, ठीक। इसके अलावा प्रभावकारी संगठनात्मक संगठनात्मक ढांचा जो है प्रदान करने में प्रयत्न किया गया था कि कुल मिलाकर ग्रुप्स में महिलाएं हो जाएं, ठीक है, अपना अपना ग्रुप बना लें और अपना कौशल विकास कर सकें और अपनी क्षमताओं को बढ़ा सकें और उत्पादनशील बन सकें, ठीक है। तो डवाकरा का लक्ष्य समूह भी आप समझ गए होंगे कि जैसे इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लाभार्थी थे, ट्राइसम के थे, वैसे ही डवाकरा के भी थे, लेकिन पर्टिकुलर अंतर यही था कि इसमें ज़्यादातर विमेन पर फोकस किया गया था और इसमें प्रत्येक परिवार को नहीं बल्कि समूह को वरीयता दी जाती थी, सहायता जो है समूह को दी जाती थी, यानी महिलाएं पंद्रह से बीस के समूह में आती थी तभी उनको योजना का लाभ दिया जाता था, ठीक है। समूह के लिए क्या वित्त दिया जाता था इसके संबंध में कुछ बेसिक फैक्चुअल जानकारी ये है कि एक मुश्त अनुदान के रूप में यानी कि वन टाइम जो सहायता दी जाती थी वो पंद्रह हज़ार रुपये की दी जाती थी। कच्चा माल खरीदने के लिए इसका उपयोग किया जाता था और समूह आयोजक का मानदेय इससे दिया जाता था। समूह आयोजक एक तय होता था इस समूह में पंद्रह से बीस के में और उसको मानदेय दिया जाता था। प्रति मास पचास रुपये से अधिक नहीं होता था और एक साल के लिए दिया जाता था। ग्रुप लीडर कह सकते हैं आपको। उसके बाद आय जनित गतिविधियों के लिए बुनियाद बुनियादी ढांचा संबंधी सहायता प्रदान होती थी इससे पंद्रह हज़ार से। ऐसे सभी गाँव जहाँ पर डवाकरा समूह संगठित थे वहाँ पर शिशु देखभाल सुविधाओं को भी बढ़ाया गया था, आंगनबाड़ियों की स्थापना की गई थी, ठीक है। समूह आयोजकों के लिए प्रतिवर्ष दो हज़ार रुपये सालाना यात्रा भत्ता निर्धारित किया गया था। इसके अलावा इस पंद्रह हज़ार के अलावा जो है समूह आयोजक को प्रतिवर्ष दो हज़ार रुपये की दर से यात्रा भत्ता दिया जाता था। अब चूंकि महिलाएं ग्रुप्स में शामिल थी तो उनके छोटे छोटे बच्चे भी कई बार होते थे, इसी वजह से आंगनबाड़ी सर्विसेज भी बढ़ाई गई थी। डवाकरा जो है मूलतः आई थी उत्पादक सामान सृजित करने वाले कार्यक्रम के तौर पर, लेकिन आर्थिक लाभ इतने ही नहीं थे। इसमें मातृ एवं शिशु देखभाल प्रदान किए गए, टीकाकरण आदि की व्यवस्था की गई। जो महिलाएं शिक्षित नहीं थी उनको एडल्ट एजुकेशन से भी जोड़ा गया, ठीक। तो इसके लिए मतलब डवाकरा के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण और महिला एवं बाल विकास सभी विभाग आपस में जुड़े हुए थे। उसके बाद जवाहर रोजगार योजना आ जाती है। जवाहर रोजगार योजना की हिस्ट्री आपको पता है, एक बार फिर से यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। तो अकुशल और निरक्षर लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा थी उस समय, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटीज़ की हम बात कर रहे हैं, सेवेंटीज़ जब एंड हो रहा था, सेवेंटीज़ की शुरुआत हो रही थी एक्चुअली, नाइनटीन सिक्सटी एंड हो रहा था। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार प्रायोगिक आधार पर क्रैश ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम शुरू किया गया था, क्रैश रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम। फिर उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में एक बार फिर से बेरोजगारी की समस्या गंभीर रूप से देखने को मिली और गंभीर रूप से प्रभावित जो इलाके थे बेरोजगारी से उनमें पायलट रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम शुरू किया गया, यानी P I P R E P, ठीक। फिर उसके बाद उन्नीस सौ अस्सी में काम के बदले अनाज कार्यक्रम को नया रूप दिया गया था। काम के बदले अनाज कार्यक्रम कब आया था? उन्नीस सौ सतहत्तर में। इसको काम के बदले अनाज कार्यक्रम को नया फॉर्म देकर के राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम यानी कि नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम बना दिया गया उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है। और इसमें जो है दो उद्देश्य थे, जरूरतमंद ग्रामीण श्रमिकों को मजदूरी रोजगार प्रदान करना, ठीक है, जो किसी भी हाल में स्वरोजगार कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं शामिल हो पाए थे या फिर स्वरोजगार नहीं अपने लिए जनरेट कर सकते थे। ग्रामीण ढांचागत और टिकाऊ सामुदायिक परिसंपत्तियों का निर्माण करना, जाहिर सी बात है अगर मजदूरी करवा रहे हैं किसी से तो मजदूरी कैसे करवाएंगे, कोई मकान बनेगा, कोई संपत्ति बनेगी तो वो काम आएगी आगे, उससे जो है रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर सही होगा। तो टिकाऊ सामुदायिक परिसंपत्तियों का निर्माण भी लोगों को रोजगार प्रदान करने के साथ साथ हो जाने वाला था, ठीक है।
अब इसमें ये देखा गया कि एनआरईपी के क्षेत्र में विस्तार होने से ग्राम स्तर पर मजदूरी रोजगार सृजित करने के लिए संसाधन पर्याप्त नहीं थे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को रोजगार देने की आवश्यकता थी और ऐसा नहीं संभव हो पाया। एनआरईपी से देश के लगभग पचास फीसदी ग्राम भी लाभान्वित नहीं हो पा रहे थे। एनआरईपी के फैलाव में तेजी लाने के लिए प्रत्येक परिवार में कम से कम एक व्यक्ति को साल में न्यूनतम सौ दिनों का मजदूरी रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए फिर एक योजना लाई गई, जिसको राष्ट्रीय श्रम रोजगार गारंटी कार्यक्रम बोला गया, यानी कि rural labour employment guarantee programme. वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया, तिरासी में सॉरी शुरू किया गया था rural labour employment guarantee programme. उसके बाद rural labour employment guarantee programme केंद्रीय रूप से प्रायोजित कार्यक्रम था, जिसमें केंद्र सरकार की भागीदारी अस्सी फीसदी और राज्यों की बीस फीसदी थी, ठीक है। मजदूरी रोजगार कार्यक्रमों को जनता का लाभ, जनता तक लाभ पहुंचाने के लिए ग्राम पंचायतों को इसमें शामिल करना जरूरी समझा गया, ठीक है। और ऐसा तभी हो सकता था जब पूरी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल जाए, ठीक है। तो पहले प्रयास किया गया, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला तो पूरी जिम्मेदारी फिर ग्राम पंचायतों को दे दी गई थी। तो इसके बाद क्या हुआ कि एनआरईपी यानी कि आपका नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, उसके बाद rural labour employment guarantee programme, इन दोनों को मिला करके उन्नीस सौ नवासी में जवाहर रोजगार योजना बनाई गई, ठीक। जवाहर रोजगार योजना के उद्देश्य वही थे जो पिछली रोजगार योजना के उद्देश्य थे। मुख्य विशेषता ये थी कि इसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार की भागीदारी अस्सी बाई बीस की थी, ये पूछा जा सकता है। उसके बाद जिला परिषद या फिर डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी को और ग्राम पंचायतों को ग्राम स्तर पर इन्हें लागू करने की जिम्मेदारी सौंपी गई, ठीक है। जवाहर रोजगार योजना का छः फीसदी हिस्सा इंदिरा आवास योजना को जाता था, ठीक है। शेष राशि जो है डीआरडीए पर जो है खर्च की जाती थी, डायरेक्ट जो है मतलब डीआरडीए, जिला परिषद या फिर जो भी इम्प्लीमेंटेशन इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी होती थी जवाहर रोजगार योजना की उस पर्टिकुलर विलेज में उसको दिया जाता था। अस्सी फीसदी ग्राम पंचायत को बांटा जाना था। काम को गांव के लोगों द्वारा ही किया जाना था और किसी प्रकार से ठेकेदारों का दखल जो है पाबंदी इस पर थी। हर मतलब जो भी मतलब परिसंपत्तियों का सृजन होगा गांव के लोग ही उसमें शामिल होंगे, उन्हीं को रोजगार मिलेगा। उसके बाद शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स को प्राथमिकता इसमें दी गई थी हर स्कीम की तरह। मजदूरी के रूप में खाद्यान्न को सस्ती दरों पर दिया जाने वाला था, जैसे कि काम के बदले अनाज कार्यक्रम में दिया जाता था। तीस फीसदी तक रोजगार के अवसर आरक्षित किए गए थे महिलाओं के लिए। गैर मजदूरी घटक और सामग्री घटक को कुल परियोजना लागत के पचास फीसदी तक बढ़ाने की अनुमति प्रदान नहीं की गई थी। अब जवाहर रोजगार योजना के कंपोनेंट थे, जैसे कि इंदिरा आवास योजना जो है जवाहर रोजगार योजना का ही एक कंपोनेंट बनी बाद में। शुरुआत में तो ये, ये आपकी rural labour employment guarantee programme के तहत आई थी ये आपकी इंदिरा आवास योजना, लेकिन बाद में जब rural labour employment guarantee programme ही जब जवाहर रोजगार योजना बन गई तो ये फिर आकर के जवाहर रोजगार योजना का घटक बन गई इंदिरा आवास योजना, ठीक है। कुल आवंटन का छः फीसदी अलग कर दिया गया। इस आवंटन को वर्ष उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में बढ़ा करके दस फीसदी किया गया था। इंदिरा आवास योजना की शुरुआत अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों में सर्वाधिक निर्धन लोगों को घर उपलब्ध करवाने के लिए की गई थी, जिसके तहत सौ फीसदी आर्थिक सहायता दी जाती थी। लेकिन फिर उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में अन्य श्रेणी के गरीबों में से अत्याधिक गरीबों को भी इसका लाभ दिए जाने की घोषणा की गई कि पहले सिर्फ एस सी एस टीज में से निर्धन लोगों को दिया जाता था आवास इसके तहत, लेकिन फिर अन्य कैटेगरी में भी जो अत्यधिक गरीब थे उनको भी इसके तहत लाभ दिए जाने की बात की गई उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में।
अगली स्कीम है दस लाख कुओं की योजना या फिर मिलियन वेल स्कीम। इसको उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में शुरू किया गया था और उन्नीस सौ नवासी में जवाहर रोजगार योजना से जोड़ दिया गया था। इस योजना के अंतर्गत शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लाभार्थियों को निःशुल्क सिंचाई के लिए खुले कुएं उपलब्ध किए जाते थे। उन्नीस सौ पचानवे छियानवे में दस लाख कुओं की योजना को जवाहर रोजगार योजना से अलग करके एक नया कार्यक्रम बना दिया गया था।